नमस्कार शुर्वात करते हैं टॉप 10 खबरों के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को कहा कि अमेरिकी रास्वती जो बाइरन के साथ अप्री बातचीत के दौरान उन्होंने विश्व व्यापार संगटन की अनुमती मिलने पर दुनिया को भारत के खाद् भंडार की आपूर्थी करने की पेशकर्षकी अगली कबर है भजारकन के देवगर में त्रिकूट परवत पर रोपवे में फसे लोगों को सुरक्षत दिकालने के लिए चलाए गया रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म हो गया है करीब 45 गंटे की जद्दो जहत के बाद हावा में आठके लोगों को बचा लिया गया इसाथ से में तीन लोगों की मौत हुई जिसमें से दो लोगों की मौत तो रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान हुई पंजाब नेशनल बैंक से दोखा धड़ी कर भागे हीरा कारोबारी नीरफ मोदी के करीबी सुभाष शंकर परफ को तूली अभियान में कतित प्रस्टाचार का खुलासा होने के बाद से कीरीट सौम्या और उनके बेटे नील सौम्या अंडरग्राउंड हो गये हैं मुंबाई पुलिस को उनके वारे में कोई जारकारी नहीं है ना ही दोनों का कोई आता पता चल रहा है अगले खबर है उड मंगलवार को इंटरनेट सेवाओं को निलम्वित कर दिया गया है वही अगले खबर है पस्चिम मंगाल में आसे सोल लोग सभा सीट के लिए हो रहे है उप्चुराओं में भाश्पा उमीदवाद अगनी मित्रा पॉल की गाड़ी पर मंगलवार सभा कथित तौर पर पत्र कर लिया गया पुलिस के एक बरे सधिकारी निया जानकारी दी मामले में मुख्यारोपी त्रिमूल कॉंग्रस नेता की बेटे को शिकायत दर्श कराने के तुरंद बाद गरफतार कर लिया गया वहीं अगली खबर है श्रिलंका में जारी आर्थिक संकट और गहरा गया है मं अगली खबर है बैश्वी बाजारों के नर्मी के बीच घरेलू शेयर बाजार में मंगल वार को भी गिरावट का दौर बरकरार है बाजार में ये गिरावट आएस समय आरे जब मार्च तिमाही का रिजल्ट सीजन शुरू हो रहा है और वहीं अगली खबर है संराइजरस ह आदराबाद की कम से कम अगले दो आईपियल मुकाबलों से बाहर रह सकते हैं धन्यवाद